PCS current news में अभी की खबर है Operation PAWAN एक महत्वपूर्ण मोड़। साल 1987 में 11 अक्टूबर को Sri Lanka के जाफना में भारतीय शांति रक्षा सेना ने एक ऑपरेशन शुरू किया था। इस ऑपरेशन का नाम था Operation PAWAN. ऑपरेशन की शुरुआत भारतीय शांति सेना द्वारा 29 जुलाई 1987 को हस्ताक्षरित भारत Sri Lanka समझौते के जवाब में की गई थी। समझौते का उद्देश्य तमिलों के शिकायतों का समाधान करना तथा गृहयुद्ध के बीच Sri Lanka में शांति बहाल करना था। आइए अब जानते हैं ऑपरेशन के उद्देश्य के बारे में। इसका प्राथमिक उद्देश्य लिट्टे से जाफना का नियंत्रण लेना और शांति समझौते के अनुसार निरस्त्रीकरण लागू करना था। वहीं इसके अन्य उद्देश्य में शामिल हैं लिट्टे की परिचालन क्षमताओं को निष्प्रभावी करना, साथ ही संघर्ष प्रभावित क्षेत्रों में कानून और व्यवस्था स्थापित करना। 11 अक्टूबर 1987 को जाफना विश्वविद्यालय पर एक साहसिक हेलीकॉप्टर हमले के साथ Operation PAWAN की शुरुआत हुई। जाफना में रणनीतिक स्थानों पर भारतीय सेना द्वारा लिट्टे लड़ाकों के साथ मुठभेड़ के बाद भीषण लड़ाई शुरू हो गई। लिट्टे ने गुरिल्ला रणनीति अपनाई और नागरिक आबादी में घुल मिल गया, जिससे IPKF के लिए लड़ाकों और गैर लड़ाकों के बीच अंतर करना मुश्किल हो गया। चुनौतीपूर्ण भूभाग के कारण सैन्य अभियान और जटिल हो गया, जिससे भारी क्षति हुई। जैसे जैसे लड़ाई बढ़ती गई, 1200 से अधिक भारतीय सैनिकों ने लिट्टे बलों के खिलाफ लड़ाई में अपनी संघर्ष में फंसे नागरिकों के विरुद्ध IPKF और लिट्टे दोनों द्वारा मानवाधिकारों के उल्लंघन के आरोप लगे। ऑपरेशन के परिणाम स्वरूप नागरिक हताहतों और भारतीय हस्तक्षेप की धारणाओं के कारण भारत और Sri Lanka के बीच संबंध तनावपूर्ण हो गए। Sri Lanka में बढ़ते राष्ट्रवाद के कारण भारतीय सेना के प्रति नाराजगी बढ़ गई। इसमें कोई दो राय नहीं कि Operation PAWAN भारत के सैन्य इतिहास में एक महत्वपूर्ण अध्याय बना हुआ है, जो अंतर्राष्ट्रीय शांति अभियानों की जटिलताओं को उजागर करता है। यह सैन्य हस्तक्षेप के दौरान स्थानीय गतिशीलता, सांस्कृतिक संवेदनशीलता और मानवीय विचारों को समझने के महत्व को रेखांकित करता है। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। भारतीय शांति सेना द्वारा संचालित Operation PAWAN का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? विकल्प ए, Sri Lanka के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करना। विकल्प बी, लिट्टे से जाफना का नियंत्रण लेना। विकल्प सी, श्रीलंकाई शरणार्थियों को मानवीय सहायता प्रदान करना। या विकल्प डी, Sri Lanka में आर्थिक विकास को बढ़ावा देना। तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।